नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए, टैरोट कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें और ऐसा क्या ना करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। अगर किसी प्रकार के हर्डल्स आते हैं तो हम उसे कैसे ओवरकम कर सकते हैं, आज हम जानेंगे एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग में। कौन सी रीडिंग होगी आपकी, कौन सा होगा आपका मूलांक, उसके लिए उदाहरण आपको देती हूँ कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 18 यानी कि 18, तो 1 और 8 को जब आप जोड़ते हैं तो जुड़ आता है नंबर 9, तो 9 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 25 जून 2023 और आज की तारीख को अगर हम जब जोड़ते हैं 2 और 5 को, तो 2 और 5 को जोड़ने पर जोड़ आता है नंबर 7, जो कि आज की तारीख का मूलांक है। और नंबर 7 के स्वामी होते हैं केतु, और केतु जो है वो हमारे हाउस, हमारे हार्ट, माता को और एकदम सडन चेंज को दर्शाते हैं। तो आज के दिन मूलांक 1 से लेकर 9 तक के जातकों पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, आइए हम जानते हैं और क्या डिवाइन गाइडेंस हमें दी जा रही है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, हर रोज की तरह मैं आपको बताना चाहूंगी कि जो हम ये रीडिंग करते हैं ये एकदम जनरल रीडिंग होती है, जैसे हमें प्राप्त होती है हम एज it is इसे आपके समक्ष रखते हैं। अगर आप में से किसी को भी लगता है कि आपकी रीडिंग थोड़ी बहुत भी चैलेंजिंग आई है या आपको बताया गया है कि आज का दिन किसी प्रकार के चैलेंज का हो सकता है, इमोशनली या मेंटली आपको कहीं ना कहीं थोड़ी सी समस्या रह सकती है, अगर इस तरह की कोई भी आपको आती है चीज़ें, तो आप तो जानते ही हैं कि एज अ फ्रेंड हम आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आप इस समस्या से ओवरकम कर सकते हैं, आपको क्या करना चाहिए और किन बातों को करना अवॉइड करना चाहिए, वो भी एकदम आसान और सरल शब्दों में। और अगर विशेष हमें कोई गाइडेंस आती है आपको बताने के लिए तो वो भी हम आपको गाइड करते हैं, कोई विशेष रेमेडी। तो आइए दोस्तों, बिना देर के कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले सबसे महत्वपूर्ण चीज़ एक और आपको बताना चाहूँगी कि सब कुछ निर्भर करता है हमारी ऊर्जाओं के ऊपर, हमारी वाइब्रेशंस के ऊपर। जिस तरह की हमारी वाइब्रेशंस होगी उसी तरह की व्यक्तियों को, उसी तरह की परिस्थितियों को हम अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। वो कहा जाता है ना कि अगर हम परमात्मा का स्मरण करते हैं, अगर परमात्मा को हम बहुत ज़्यादा उनको मान रहे हैं, ध्यान कर रहे हैं, तो इसका अर्थ ये नहीं है कि तूफान नहीं आएगा। तूफान तो आएगा, लेकिन परमात्मा अगर, अगर हमारी नाव में है तो ये बात फैक्ट है कि कश्ती नहीं डूबेगी।
आइए दोस्तों, जानते हैं आज परमात्मा हमें क्या गाइड कर रहे हैं मूलांक एक के लिए आज 25 जून 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है पास्ट लाइफ्स का कार्ड है। आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर पाँच और कहा जा रहा है कि आज के दिन आपकी लाइफ में एक चेंज आ रहा है और ये जो चेंज आ रहा है ये या तो किसी चीज़ का कंप्लीशन होगा। कंप्लीशन का अर्थ है कि पूर्व में आपका किए हुए जो भी कोई कार्य होंगे या पूर्व से संबंधित कोई व्यक्ति या घटनाक्रम या कोई परिस्थिति होगी वो आज आपके समक्ष पुनः आ सकती है। अब पुराने मित्रों से भी मुलाकात हो सकती है, कुछ पुराने पेंडिंग छूटे काम जिनको आप सोच चुके थे कि अरे अब तो ये होगा ही नहीं, कहीं ना कहीं सडनली आपके समक्ष आ जाएगा, वो कार्य आपका हो जाएगा। या फिर इस जन्म से नहीं बल्कि पूर्व जन्म से किसी ऐसे कंडीशन की वापस से पैटर्न का रिपीटेशन हो सकता है जहां पर आपको बहुत ही ज़्यादा समझदारी से निर्णय लेते हुए आज आपको ओवरकम करना होगा। तो कुल मिला के आज का दिन अच्छा है, लेकिन कोई नया कार्य आपको आज आरंभ नहीं करना है, नया इन्वेस्टमेंट ना करें, यहाँ तक कि पैसे के संबंध में भी कोई नया कार्य ना करें, किसी नए व्यक्ति को उधार देना या कोई नया उधार देना या लेना, ऐसा कार्य आप ना करें, बल्कि अगर पेंडिंग आपने किसी को उधार दे रखा है तो उससे धन वापसी का आप जुगाड़ करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 25 जून 2023 के लिए। और उसके लिए हमें कहा जा रहा है मूलांक दो के लिए अबंडेंस का कार्ड है। देखिए अबंडेंस का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि ना केवल आर्थिक रूप से बल्कि आप सामाजिक रूप से, शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक रूप से बहुत ज़्यादा आज आप हाई फील करने वाले हैं। एक बहुत अच्छी ऊर्जा में आज आप रहने वाले हैं। कुल मिला के आज आप बहुत संतुष्टि प्राप्त करेंगे अपने कार्य से, जो भी कुछ आप कर रहे हैं, आपकी ईमानदारी से, जो भी कुछ आज उसका रिजल्ट आपको प्राप्त हो रहा है। अभी तक आपने जो भी चीज़ें की हैं उसका एक गुड रिजल्ट आज आपको प्राप्त होने वाला है। तो अबंडेंस को रिसीव कीजिए और अपनी अबंडेंस को उन लोगों के साथ जरूर शेयर कीजिए जो कि नीडी हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 25 जून 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमें कहा जा रहा है चेंज। आपका लकी नंबर है नंबर एक और आपको कहा जा रहा है कि आज आपके जीवन में एक बदलाव आ रहा है, एक चेंज आ रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है आज। और ये ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा बेचैनी भरा हो सकता है, क्योंकि जब आप पुरानी किसी चीज़ को let go करते हो तो सब लोगों के लिए आसान नहीं होता किसी पुरानी चीज़ को छोड़ देना अगर वो काम नहीं आ रही है तो। ठीक उसी तरह अगर कोई ऐसी जॉब जो आपके लिए ठीक नहीं है या ऐसा कोई संबंध, ऐसा कोई व्यक्ति, कुल मिला के ऐसी कोई भी वस्तु जो आपके लिए ठीक नहीं है, आज आपकी लाइफ से वो चली जाएगी। तो अपने आप को आज डिटैचमेंट के भाव में रखें। फिर चाहे आपका ऑफिस का काम हो या आपकी पर्सनल लाइफ हो, जो भी कुछ होगा आपके भले के लिए होगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 25 जून 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, फ्लावरिंग का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आपका जो कार्य आपने नया आरंभ किया है वो कार्य आपका धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। जो कार्य आपका आगे बढ़ रहा है वो सकारात्मक भाव में आगे बढ़ रहा है। अब आपको क्या करना है कि हड़बड़ी नहीं करनी है, किसी से अपने संबंध खराब नहीं करने हैं, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है और जितना अधिक हो सके आप प्रकृति के साथ कनेक्ट होकर रहें, क्योंकि आपके स्वास्थ्य का भी आपको ख्याल रखना आज आवश्यक है। तो कुल मिला के धैर्य से काम लें, किसी नए कार्य में हाथ ना डालें, अवॉइड करें। किसी नए काम में जहां पर रिस्क हो वहां पर आपको नहीं उस कार्य को करना है, अवॉइड करें उस काम को हाथ में लेना। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 25 जून 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है, सेलिब्रेशन का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर तीन और आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो आपका सेलिब्रेशन में गुजरेगा। आज किसी मांगलिक उत्सव में आपको पार्टिसिपेट करना पड़ सकता है। कुल मिला के आज के दिन आप बहुत एंजॉय करने वाले हैं और महिलाओं से विशेष तौर पर आपको प्रेम प्राप्त होगा, साथ ही साथ महिलाओं से लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। अपने परिवार को, अपने मित्रों को आप अधिक समय देंगे। आपका जो प्रोफेशनल लाइफ है कहीं ना कहीं वहां पर भी अगर आप कोई काम करेंगे तो उसको भी हंसी खुशी अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ कंप्लीट करेंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 25 जून 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, देखिए दो कार्ड आए हैं, clinging to the past and isolation. आपको कहा जा रहा है कि पहली चीज तो आज के दिन ना आप पास्ट लाइफ में रहने वाले हैं, मतलब कि पिछले जो आपकी पास्ट है, आपका जो भूतकाल है, उसमें आप जीने वाले हैं। मैं ऐसी कर, मैं ऐसा करती थी, मैं ऐसा करता था, मेरे साथ ये होता था, वो होता था। तो आज आपको परमात्मा क्या कह रहे हैं, पुरानी बातों को याद करके रोने में कुछ भी नहीं रखा है। आज के दिन आप बहुत ज़्यादा ना अपने पास्ट के प्रति जो है वो कनेक्शन महसूस करेंगे, एक आकर्षण महसूस करेंगे और गिल्ट की भावना भी आ सकती है। कुछ ऐसा काम भी हो सकता है जहाँ पर कि आपको अच्छा ना लगे कि आपने लाइफ में ऐसा स्टेप क्यों उठाया था, लेकिन परमात्मा आपको कह रहे हैं ऐसा मत कीजिए, अपने आप को कोसिए मत। पास्ट में जाके आपको कुछ नहीं मिलने वाला है, जो हुआ उससे लेसन लीजिए, रोने के बजाय आप आगे बढ़िए, आगे फ्यूचर का सोचिए। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 25 जून 2023 के लिए और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, बियॉन्ड इल्यूजन का कार्ड है, आपका लकी नंबर है 11। जी हाँ, 11 is your lucky number today. और आपको कहा जा रहा है कि चापलूसों से सावधान रहें। सामने व्यक्ति आपके क्या है और पीछे से वो क्या कर रहा है आपके बारे में थोड़ा सा आपको ऐसे लोगों से सावधान रहने की जरूरत है जो आपके सामने भला बनकर आपकी ही जड़ काट रहे हों। ऐसे लोगों को आप अवॉइड करें। दूसरी बात, भ्रम की स्थिति से बाहर निकलें। बिल्कुल भी आपको ये सोच के नहीं रह रहा है कि अरे नहीं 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 ये सब अच्छा है, सब बढ़िया है। भ्रम में भ्रमित नहीं होना है, ठीक है। कन्फ्यूजन में नहीं पड़ना है। अगर आपको कन्फ्यूजन लगता है या भ्रमित होते हैं तो जिनको भी आप मानते हैं अपने इष्ट का स्मरण करें या आप मेडिटेशन करें, गुरु जो मंत्र है उसका जाप करें। कुल मिला के थोड़ा सा समय आज अपने आप को दें। कोई नया काम नहीं करना है, किसी के कहे अनुसार आज आपको नहीं चलना है। कोई अगर आपको व्यक्ति कहता है ये कार्य कर लो, उसमें हाथ डाल लो, ये कर लो, बड़ा फायदा है, बड़ा फायदा है, ऐसे किसी भी प्रकार के आपको ख्वाब या स्वप्न में आपको नहीं फंसना है, अदरवाइज बड़ा नुकसान आपको लग सकता है। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 25 जून 2023 के लिए और मूलांक आठ के लिए हमसे कहा जा रहा है कंप्लीशन का कार्ड है, आपका लकी नंबर है तीन और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपके बहुत सारे कार्य जो है वो पूर्ण हो जाएंगे। जो अटके हुए कार्य थे, अगर किसी ने आपको परेशानी में डाला हुआ था तो ऐसे लोगों से भी आज आप दूर हो जाएंगे और आपके कार्य जो हैं वो बनने लगेंगे। तो कुल मिला के आज के दिन आपको ध्यान रखना है कि जो पुराने काम आपके अटके हुए हैं, चाहे आपके परिवार के हों या आपके कार्य क्षेत्र के हों, उन्हें पहले पूर्ण आप कर लें। तो कुल मिला के आज के दिन बहुत सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट होने वाली हैं। साथ ही साथ आप भीतर से भी आज बहुत शांति महसूस करेंगे। आज के दिन आप बहुत ज़्यादा पीसफुल, जितना ज़्यादा पीसफुल रहेंगे, जितना ज़्यादा अपने सेंटर में रहेंगे, उतना ही आपको बेनिफिट होगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 25 जून 2023 के लिए और मूलांक नौ के लिए हमें कहा जा रहा है the rebel का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर चार और आपको कहा जा रहा है कि आज आपकी बहुत ही ज़्यादा जो ऊर्जाएं हैं वो विद्रोह की दिखाई दे रही हैं। कहीं ना कहीं आप लोगों की जो आपके प्रति बात है, आपके प्रति जो उनकी भावनाएं हैं, या वो आपको जो भी कार्य देना चाहते हैं, कहें कि आप इसी योग्य हैं, आप ये कार्य करिए, सीमित अगर आपको समझ रहे हैं तो आज आप उस चीज़ का विरोध करेंगे। आज के दिन आप इजीली किसी को भी एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे। आज के दिन लोग आपको मूर्ख नहीं बना पाएंगे। सबसे बड़ी बात कहूं कि लोग अगर आपको अपने अनुसार चलाने की कोशिश करें तो ऐसा नहीं हो पाएगा। आज आप विरोध करेंगे, आपकी ऊर्जाएं विरोध करेंगी और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए कोई खराबी नहीं है। आपको जो चीज़ आज ठीक नहीं लगती है बड़े ही प्यार से उसका विरोध अवश्य करें। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप हमारे कार्यक्रम को जो इतना प्यार और स्नेह देते हैं, हमारी पूरी टीम आपका धन्यवाद देती है। आपके भीतर बैठे।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 25 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की सप्तमी है और आज का वार है रविवार। सर्वार्थ सिद्धि योग और त्रिपुष्कर योग आज के इस दिन को और भी ज्यादा शुभ और योग कारक बना रहे हैं। आज के नक्षत्र की बात करें तो पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र सुबह दस बज के बारह मिनट तक है, फिर आगे उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात्रि रहेगा। योग व्यतिपात है और योग की दृष्टि से आज का जो दिन है आध्यात्मिक कार्यों के लिए बहुत शुभ है। करण गर है सुबह ग्यारह बज के पच्चीस मिनट तक, आगे वणिज करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के चौबीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार बजे से शाम छह बजे के बीच है, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के पचपन मिनट से दोपहर बारह बज के इक्यावन मिनट के बीच में है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं शाम पांच बज के तीस मिनट और शाम छह बज के छब्बीस मिनट। इन दोनों दुष्ट मुहूर्त को टाल देंगे तो आपका दिन अच्छे से बीतेगा। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा घी दलिया खा लीजिए या फिर पान खा लीजिए और पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये प्रक्रिया कर रहे हो तो भगवान से प्रार्थना कीजिए कि मेरे हृदय में स्थित होकर मेरे साथ चलें और इस यात्रा को मंगलमय बनाएं। ऐसा करते हैं ये उपाय और ये प्रार्थना तो बहुत ही अच्छी यात्रा रहती है और दिशाशूल आपको बिल्कुल नहीं लगता। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह साढ़े सात बजे से लेकर दोपहर बारह बज के बीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से लेकर तीन बज के पचास मिनट तक, फिर शाम को साढ़े सात बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ योग कारक है। अच्छे एफर्ट्स करें तो इन समय का ध्यान रखते हुए कीजिएगा।
आज की चंद्र राशि सिंह है। शाम चार बज के बावन मिनट तक आगे चंद्रमा कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले ध्यान रखें कि आवश्यकता से अधिक चतुरता आज आपको किसी समस्या में डाल देगी। बहुत ज्यादा ओवर इंटेलिजेंट भी नहीं होना चाहिए। और वृष राशि वाले घर गृहस्थी में चल रही उथल पुथल को आज शांत कर पाएंगे। ऐसे ही मिथुन राशि वाले किसी पर बहुत ज्यादा विश्वास ना करें, वरना आपको ठेस लगेगी। आज हो सकता है आप हर्ट हो जाएं। कर्क राशि वालों को उन्नति की राह मिलेगी, किसी संगठन या सभा से आप जुड़ सकते हैं। सिंह राशि वाले अपने एफर्ट्स का शुभ फल प्राप्त होते हुए देखेंगे। बहुत दिन से जो आप कोशिश कर रहे थे उसका अच्छा रिजल्ट आएगा। कन्या राशि वाले किसी बड़ी मुसीबत से बाहर आते हुए दिखेंगे। और तुला राशि वाले ध्यान रखें कि बहुत ज्यादा लालच आगे जाकर किसी बड़ी समस्या में आपको फंसा सकता है। वृश्चिक राशि वाले कैरियर में पा सकते हैं आगे बढ़ने का ठोस अवसर। और धनु राशि वाले अचानक से कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी पा सकते हैं अपनी लाइफ में, अपने करियर में। ऐसे ही मकर राशि वाले स्वास्थ्य लाभ करते हुए दिखेंगे। छोटी मोटी कोई बीमारी चल रही थी, समस्याएं थी, वो शांत होंगी। कुंभ राशि वाले परेशान रहेंगे स्वास्थ्य समस्याओं से और भावनात्मक उतार चढ़ाव से, इमोशनल कुछ ना कुछ समस्याएं बनी रहेगी। मीन राशि वाले किसी विवाद को आपसी बातचीत और सूझबूझ से आज सुलझा सकते हैं। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, संगति का बहुत भारी महत्व है। आप देखिए कि एक खराब फल को अच्छे फलों की टोकरी में रख दीजिए तो सारे अच्छे फल भी सड़ने लगते हैं। विज्ञान की दृष्टि से भी देखेंगे तो ऊर्जा का स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफर ऑफ एनर्जी एक प्रमाणिक सिद्धांत है। ऐसे में आप जिनके साथ बैठते हैं उनकी वैचारिक ऊर्जा, जो उनकी वैचारिक ऊर्जा है, सोच का जो प्रभाव है, उसका प्रभाव आपके जीवन पे पड़ता ही पड़ता है। इस पर रहीमदास जी ने एक बहुत ही सुंदर दोहा कहा कि ओछे को सत्संग रहीमन तजहु अंगार जो, तातो जारे अंग सिरे पे कारो लगे। यानी कि ओछे मनुष्य का जो साथ है उसको तुरंत छोड़ देना चाहिए, क्योंकि हर अवस्था में ओछे मनुष्य के साथ बैठने उठने से, विचार विमर्श करने से हानि ही प्राप्त होती है। जैसे कि उसकी उपमा इस प्रकार से दी कि अंगार को जब तक वो गर्म रहता है वो हमारे देह को जलाता है, और जब वो ठंडा कोयला बन जाता है तो देह को काला करता है। इसी को आगे समझाते हैं कि रहीमन ओछे नरन सो बैर भली ना प्रीत। क्यों? क्योंकि काटे चाटे श्वान के दो भांति विपरीत। यानी स्तरहीन व्यक्ति से ना बैर अच्छा ना प्रेम, क्योंकि जैसे श्वान यानी कुत्ता पालेंगे तो मुंह चाटता है और किसी दूसरे का श्वान हो तो काट लेता है। ऐसे वैचारिक स्तरहीन व्यक्ति हर प्रकार से पीड़ा ही देता है। तो आज के इस ज्ञान चर्चा का सार यह है कि जब आप व्यवहार करें, किसी के साथ उठे बैठे मित्रता करें, तो वैचारिक स्तर जरूर देखें कि ऐसा ना हो कि उसकी जो निम्न ऊर्जा है वो आपको पूरी तरीके से डैमेज कर दे।
अब करते हैं बात उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान कर देंगे और जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को बहुत पीछे छोड़ते हुए अपने जीवन में सफलता की ओर दृढ़ता से, स्पीड से, कॉन्फिडेंस के साथ अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी लोग आज बिल्व के पौधे लगाइए, यानी बील पत्र के जो वृक्ष के पौधे होते हैं वो लगाइए अधिक से अधिक संख्या में। साथ ही केसर का इत्र भगवान शिवजी पर अर्पित करें और सुबह सुबह आप बैठकर शिवजी के मंदिर में शिव महिम्न स्तोत्र के पांच पाठ करें। खुद नहीं कर सकते हैं तो सुन लें इसे। और शाम को 11 पाठ शिव तांडव स्तोत्र के कीजिए तो आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही सुंदर सुकून से और ईश्वरीय अनुकंपा से बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, बहुत बार यूं होता है कि जन्म पत्रिका में कमजोर चंद्रमा और निर्बल या अस्त मंगल के चलते व्यक्ति में आत्मविश्वास की बहुत कमी रहा करती है और एक अनजाना सा भय हमेशा बना रहता है। ऐसी स्थिति अगर आपके साथ भी रहती है तो इसके उपाय के लिए आप शरण लीजिए भय भंजन हनुमान जी की। ये भय को बहुत आराम से दूर करते हैं, क्योंकि हनुमान जी के नाम स्मरण मात्र से, यानी इनका नाम लेने मात्र से भय और कायरता स्वयं ही दूर भाग जाती है। विशुद्ध बल और अपरिमित साहस और पराक्रम के स्वामी हनुमान जी आज की इस दौर में, आज के इस युग में युवाओं के आदर्श और उनके इष्ट होने चाहिए। जब आप भय और आत्मविश्वासहीनता की कमी से ग्रस्त हों तो एक छोटा सा प्रयोग करें। करना क्या है कि एक नींबू लें, बेदाग नींबू होना चाहिए, पांच साबुत सुपारी लें, एक काली हल्दी की गांठ लें और काजल की डिबिया लें, 21 साबुत काली मिर्च लें, 11 लौंग लें और एक सवा मीटर लाल वस्त्र ले लें। अब ये सारी सामग्री रख लें अपने पूजा स्थान में हनुमान जी के सामने और आराम से बैठें और एक भोजपत्र पे, या तो भोजपत्र बाजार में आपको मिल जाए बहुत अच्छी बात है, नहीं तो एक सफेद कागज पर कुमकुम से अपना नाम और गोत्र, ये दोनों चीजें लिख लें और इस सामग्री के साथ उस लाल वस्त्र में रख लें और फिर 36 पाठ बजरंग बाण का करें। अगले दो दिन तक आपको ये और करना है, यानी टोटल तीन दिन करना है, 36, 36 और 36। तीसरे दिन की पूजा समाप्ति पर वो जो भोजपत्र या सफेद कागज है वो हनुमान जी के चित्र के पीछे रख दें और बाकी बची हुई जो सामग्री है उसको पोटली की तरह बांधकर अपने पूजा स्थान के पास ही एक लकड़ी की चौकी या पाटिए पर रख दें और फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है आपके जीवन में और आप में एक वीरता, एक साहस और आत्मविश्वास का संचार कैसे होने लगता है। आप देखेंगे और खुद आश्चर्यचकित हो जाएंगे। इसी प्रकार से दर्शकों, जिन लोगों को सरकारी नौकरी की इच्छा है वो आज के शुभ दिन जब रविवार शुक्ल पक्ष सप्तमी हो और सर्वार्थ सिद्धि योग और त्रिपुष्कर योग भी आया हो, तो ऐसे सिद्ध दिन पे भगवान सूर्य की साधना आराधना आरंभ कर दें। करना क्या है, नित्य सूर्योदय से पूर्व उठें, सूर्य नमस्कार करें, प्राणायाम करें, विशेष करके नाड़ी शोधन प्राणायाम करें। फिर स्नान करने के बाद में एक तांबे के पात्र में जल लें, उसमें थोड़ा सा गुड़ और कुमकुम मिलाएं और ह्रीम सूर्याय नमः, ह्रीम सूर्याय नमः ऐसा बोलते हुए भगवान सूर्य को अर्घ दें।
फिर पूजा स्थान पर बैठकर पांच पाठ आदित्य हृदय स्तोत्र के करें और पांच पाठ सूर्य शतनाम के पाठ करें। ये दोनों पूजा आप करते रहें, तीन चार महीने बीतेंगे, आप पर भगवान सूर्य की असीम कृपा होने लगेंगी और सरकारी नौकरी लगने के जो चांसेस हैं बहुत ही ज़्यादा प्रबल हो जाएंगे। आपको खुद को लगने लग जाएगा अपने कॉन्फिडेंस से, अपनी तैयारी से कि बड़ी आसानी से नौकरी लग जाएगी। आप करके देखिए, बहुत बड़ा रिजल्ट आता है। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको बहुत बड़ी बड़ी समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामना भी पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है जोधपुर से हमारे दर्शक कुंदन जी की। तेरह नवंबर उन्नीस सौ पचानवे का इनका जन्म है, सुबह सात बज के चौबीस मिनट का जन्म स्थान है जोधपुर। प्रश्न किया है, केस चल रहा है, नौकरी बच जाएगी क्या? देखिए कुंदन जी, शनि की शत्रु राशि युक्त दशम भाव पर सीधी दृष्टि है। दशम का स्वामी सूर्य बारहवें भाव में नीच राशि में और राहु से ग्रस्त है, तो 99% चांसेस तो यही है कि आपको नौकरी संबंधित नकारात्मक परिणाम मिलेंगे। एक अच्छी बात आपकी जन्म पत्रिका में यह है कि आपका लग्न और पंचम भाव बहुत ही प्रबल है। लग्न स्थित गुरु दर्शा रहा है कि इस पूरे मामले में आप गलत नहीं है या आपकी बहुत कम गलती है, आपको फंसाया गया है। तो ऐसे में आप सूर्य के जाप करवा लीजिए, ग्रहण शांति करवाइए और शनि शांति करवाइए और एक अच्छा सा मोती पहन लीजिए। और किसी तरीके से कोशिश ये कीजिए, जो ये केस चल रहा है ये लंबा चले तो अप्रैल सन 2025 के बाद में आपके पक्ष में फैसला हो सकता है। आज की दूसरी जन्म पत्रिका आई है नीलम जी की जयपुर से। 17 मार्च सन 2000 का इनका जन्म है, रात्रि बारह बज के उन्नीस मिनट जयपुर। प्रश्न किया है, नौकरी कब लगेगी और किस क्षेत्र में लगेगी? नीलम जी, आप जन्म स्थान से दूर जाकर अपनी नौकरी तलाशिए और फील्ड आपके लिए एनजीओ या फिर ऐसा ही जो पब्लिक रिलेटेड कार्य जिसमें जनता से जुड़ना होता है, ऐसा कोई काम कर लीजिए, या फिर आप मार्केटिंग, एडवर्टाइजिंग, पब्लिक रिलेशंस, इन सब क्षेत्रों में भी आगे जा सकती हैं। कैरियर आपका इसी वर्ष जुलाई से दिसंबर के बीच में सेट होने लगेगा और मार्च सन 2025 से उसमें ऊंचाई भी मिलने लगेगी। उत्तम फल प्राप्ति के लिए चंद्र ग्रहण दोष की शांति करवा लीजिए और एक अच्छा सा मोती पहन लीजिए। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। और जो ज्ञान चर्चा सत्संग में हमने समझा है कि कैसे वैचारिक ऊर्जा बहुत महत्व रखती है और ओछे लोगों से हमें संगति नहीं करनी चाहिए, इसे अपने जीवन में उतारेंगे और जीवन को एक आदर्श जीवन में परिवर्तित करेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।